हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही helpful है। इस मैंने अभी Infinite Series 2.0 अपलोड करना स्टार्ट किया है, जहां पर मैं फिर से सीरीज वाला जो कंसेप्ट है वापस बता रहा हूं। इसमें मैंने काफी सारे वीडियोस अपलोड कर चुका हूं कि लाइक Infinite Series होती क्या है, कब कन्वर्जेंट होती है, कब डाइवर्जेंट होती है। इस पे जो टेस्ट होते हैं लाइक पी सीरीज टेस्ट है, कंपेरिजन टेस्ट है, डिलिमिट रेशियो टेस्ट है, ज्योमेट्रिक सीरीज टेस्ट है और भी काफी सारे टेस्ट जो कि मैं अपलोड कर चुका हूं, तो यार वो आप देख सकते हैं। आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि जो raabe's test है वो एग्जैक्टली होता क्या है और ये कब अप्लाई किया जाता है और क्या कंडीशन होती है जिसपे कि सीरीज हमारे पास यहां पे कन्वर्जेंट होती है, ये सब मैं बताऊंगा। तो सुन देखिए, सो सुन बात करेंगे raabe's test के बारे में कि अगर हमारे पास कोई भी Infinite Series दे रखी है जो कि पॉजिटिव टर्म की है, अगर वो कन्वर्जेंट होगी limit n tends to infinity n un upon un plus one minus one की वैल्यू एक से बड़ी हो, अगर इसकी वैल्यू एक से छोटी है तो यार ये डाइवर्जेंट होगा और अगर बराबर वन हो जाएगा तो टेस्ट फेल हो जाएगा। पर आपके मन में सवाल उठेगा कि सर ये टेस्ट लगाते कब है, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि जो डीलिमिट रेशियो टेस्ट है अगर आपने पढ़ा हो तो यार वो हमारे पास क्या होता है कि अगर हमारे पास कोई भी Infinite Series दे रखी है एंड उसके limit u n plus one upon u n, अगर मैं बात करूं ये हमारे पास कोई Infinite Series है जहां पर n is equal to one to infinity, आपको इसकी कन्वर्जेंस की बात करनी है। अगर हम इसकी वैल्यू निकालें और इसकी वैल्यू एक से छोटी होती है तो कन्वर्जेंट होता है and limit n tends to infinity u n plus one upon u n की वैल्यू एक से बड़ी होती है, ये तो कन्वर्जेंट होता है, है ना। और इसमें यहां पे हमारे पास क्या होता है डाइवर्जेंट, अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आप आई पे जाके देख सकते हैं। And limit n tends to infinity u n plus one upon u n की वैल्यू अगर बराबर वन है तो इसमें यहां पे टेस्ट फेल हो जाता है, तो हम यहां पे raabe's test अप्लाई करते हैं। अब मैं आपको एक और चीज बताना चाह रहा हूं कि यहां पे हमारे पास एक लॉगरिथमिक टेस्ट भी होता है जिसको भी हम अप्लाई कर सकते हैं अगर हमारे पास डिलिमिट रेशियो टेस्ट फेल होता है। पर आपके मन में सवाल उठेगा कि सर कब raabe's test लगाना है, कब लॉगरिथमिक टेस्ट लगाना है, ये कैसे पता पड़ेगा। अगर हमारे पास यहाँ पे जो यूएन की टर्म है उस टर्म के अंदर यहाँ पे अगर पावर वन आ रही है तो उस वाले केस में हम raabe's test लगाते हैं। अगर बाई चांस यहाँ पे इसका होल स्क्वायर आ जाए, टोटल का होल स्क्वायर आ जाए, तो ऐसे केसेस में हम यहाँ पे लॉगरिथमिक टेस्ट यूज करते हैं, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। क्लियर है? तो सुन हम यहाँ पे बात करेंगे कि कैसे हम यहाँ पे इसको अप्लाई करेंगे। अब बात करते हैं सुन, जैसे क्वेश्चन हमारे पास दे रखा है कैसे हम यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसकी एनथ टर्म निकालेंगे। तो हमारे पास इसकी जो एनथ टर्म आएगी वन थ्री फाइव, और ये चूंकि हमारे पास ये ऑड टर्म आ रही तो ऑब्वियसली ये हमारे पास आएगा टू एन माइनस थ्री हो जाएगा। अगर आपको चेक करना है कि कहीं गलती तो नहीं है तो एन की जगह आप यहाँ पे टू लगा दीजिए, है ना। तो फोर माइनस थ्री मतलब वन आ रहा है, है ना। जब आप टू लगाएंगे यहाँ पे और थ्री लगाएंगे तो हमारे पास यहाँ तक टर्म आएगी। तो इस तरह से आप इसको देख सकते हैं। इसी टाइप से नीचे हमारे पास ये इवन टर्म आ रही है, अगर आप देखेंगे सुनिए यहाँ पे टू आ रहा है, ये टू फोर आ रहा है, ये टू फोर सिक्स आ रहा है। तो सुनिए ये जो टर्म आएगी ये आएगी टू फोर सिक्स, है ना। तो ये आएगा हमारे पास टू एन माइनस टू।
एंड यहाँ पे इसकी बात करें थ्री फाइव सेवन, तो ऑब्वियसली ये इससे बड़ा आ रहा है ना, तो एक टर्म बड़ी आएगी, तो यार ये हमारे पास आएगा, जब n के जगह हम यहाँ पे n प्लस वन रखेंगे तो टू एन प्लस टू, तो ये आएगा टू एन माइनस वन हो जाएगा, राइट। तो ये हमारे पास क्या आएगी, इसकी nth term आएगी, इसको यू एन यहाँ पे लिख देंगे। अब इसमें यू एन प्लस वन, तो जहां पर भी एन है वहां पे हमारे पास एन प्लस वन आ जाएगा, तो इस तरह से लिखेंगे। अब हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, लिमिट रेशियो टेस्ट होता है, और ये हमारे पास क्या होता है, limit n tends to infinity u n plus one upon u n. तो आप देखेंगे सुन यहाँ पे इसको डिवाइड करेंगे तो ऊपर ये आएगा नीचे ये आएगा। तो सुन यहाँ पे आप देख रहे हैं सुन ये टर्म से ये टर्म हमारे पास क्या हो रही है, कैंसिल हो रही है, एंड ये टर्म और ये टर्म भी हमारे पास कैंसिल हो रही है। तो सुन हमारे पास ये टर्म ऊपर बचेगी एंड ये टर्म हमारे पास क्या करेगी, सुन नीचे बचेगी। तो जब इसको वैल्यू रखेंगे यहाँ पे तो हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या आएगी, limit n tends to infinity, तो ऊपर हमारे पास टर्म बचेगी two n minus one divided by ये आएगा टू एन एंड यहाँ पे हमारे पास आएगा two n plus one है ना अपॉन यू एन. तो अपॉन यू एन ये one upon one by two n इसके नीचे आएगा है ना, ये आएगा one upon two n minus one यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी। अब ये टू एन माइनस वन ऊपर चला जाएगा तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू आएगी limit n tends to infinity two n minus one का whole square upon two n into two n plus one आ जाएगा। जब आप एन टेंड्स टू इन्फिनिट रखेंगे तो इसमें टू एन स्क्वायर बाहर आएगा तो फोर एन स्क्वायर, यहां से भी टू एन स्क्वायर बाहर आएगा तो four n square, four n square से फोर एन स्क्वायर कैंसिल, और जब इसकी लिमिट दिखेंगे तो सुनिए यहां से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। मतलब वन आ रही, मतलब यहाँ पे हमारे पास टेस्ट क्या होगा, इसमें फेल हो जाएगा, राइट। अब जब टेस्ट फेल होगा तो हमारे पास यहाँ पे raabe's test हम यूज करेंगे। अब raabe's test कैसे यूज करेंगे, इधर देखिए आप, हम क्या करेंगे सुनिए यहाँ पे limit n tends to infinity, हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है n into u n upon u n plus one, हमारे पास आ रहा है u n plus one upon u n, इसका उल्टा यहाँ चाहिए, राइट। तो इसका उल्टा करेंगे तो हमारे पास ये क्या आएगा सुन two n two n plus one upon नीचे आ जाएगा हमारे पास टू एन माइनस वन का होल स्क्वायर माइनस वन। इस वन इसकी वैल्यू हम निकालेंगे यहाँ पे और चेक करेंगे क्या हमारे पास एक से बड़ी आ रही है एक से छोटी आ रही। तो सुनिए आएगा limit n tends to infinity और यहाँ पे ये एन आर एस को खोलेंगे तो यार ये आएगा हमारे पास four n square plus two n minus, सुनिए यहाँ पे ये आएगा हमारे पास टू एन माइनस वन का एलसीएम ले लिया upon whole square upon two n minus one का होल स्क्वायर आएगा। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा limit n tends to infinity, ये आएगा एन, ये आएगा four n square plus two n and इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सुनिए आएगा हमारे पास फोर एन स्क्वायर माइनस का four n plus one divided by ये आएगा टू एन माइनस वन का होल स्क्वायर। इसमें आप ये फोर एन स्क्वायर से फोर एन स्क्वायर क्या हो गया हमारे पास कैंसिल। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो सुनिए आएगा लिमिट, ये हाईएस्ट टर्म कैंसिल होनी चाहिए, अगर हाईएस्ट टर्म कैंसिल नहीं हो रही मतलब कुछ तो गड़बड़ हो रहा है ना, ये ध्यान देने की जरूरत है ना। तो यार टू एन तो यहाँ पे हमारे पास ये आएगा सिक्स एन एंड ये माइनस अंदर जाएगा सुनिए यहाँ पे, तो यार ये हमारे पास माइनस वन हो जाएगा divided by two n minus one का होल स्क्वायर। सुनिए यहाँ से एन कॉमन निकाल दो, यहाँ से भी हम एन कॉमन निकाल लेते हैं ताकि हमारे पास यहाँ पे limit n tends to infinite लगाना है, है ना। तो सुनिए यहाँ पे क्या करता हूँ मैं एन कॉमन निकालता हूँ तो ये आएगा n square six minus one by n. सुनिए यहाँ से भी मैं अंदर से एन कॉमन निकालता हूँ तो बाहर आके एन स्क्वायर हो जाएगा और ये आएगा two minus one by n का होल स्क्वायर आ जाएगा। सुन जैसे ही आप एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट रखेंगे <clears throat> एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल, सुनिए जीरो आ जाएगा, सुनिए जीरो आ जाएगा, तो हमारे पास यहाँ से वैल्यू आएगी सिक्स बाय फोर, और सिक्स बाय फोर का मतलब होता है थ्री बाय टू, जो कि एक से बड़ा है, मतलब ये जो सीरीज होगी ये हमारे पास क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी by the Raabe's test. So next एक और क्वेश्चन समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे हमारे पास यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सॉल्यूशन। सुन ये हमारे पास एक सीरीज दे रखी है और आपको ये पता लगाना है कि यार ये सीरीज हमारे पास कन्वर्जेंट है या नहीं है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी एनथ टर्म लिखेंगे हम, तो ये आएगा टू स्क्वायर, देन ये आएगा फोर स्क्वायर, देन ये आएगा हमारे पास सिक्स स्क्वायर, ऐसे चलता जाएगा यहाँ पे। और चूंकि हमारे पास यहाँ पे जो इसकी वैल्यू आ रही है वो क्या आएगा सुन, ये आएगा टू एन माइनस टू आ जाएगा, क्योंकि जैसे ही हम यहाँ पे एन की जगह टू रखेंगे बिल्कुल ये आएगा हमारे पास डिवाइडेड बाय का होल स्क्वायर आएगा, डिवाइडेड बाय नीचे हमारे पास क्या आ रहा है सुन, आ रहा थ्री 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 फोर आ रहा है, देन यहाँ पे थ्री फोर फाइव, तो आप देख रहे हो सुनिए थ्री फाइव फोर सिक्स है ना, फिर आप देख रहे हो सुनिए थ्री फाइव सेवन और टू सिक्स एट, इस टाइप से हमारे पास यहाँ पे क्या आ रही है सुन टर्म आ रही। सो सुन आप देखेंगे इसको तो ये आएगा हमारे पास थ्री फोर फाइव सिक्स है ना, और यहाँ पे जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये आएगा हमारे पास टू एन माइनस वन, क्योंकि जैसे ही एन की जगह आप यहाँ पे टू रखेंगे तो फोर माइनस वन थ्री, और अगर फोर सिक्स की बात करें तो यार ये आएगा हमारे पास टू एन, क्योंकि एन की जगह रखेंगे बिल्कुल ये हमारे पास क्या आएगा सुन इसकी एनथ, ये हमारे पास क्या आएगी सुन इसकी एनथ टर्म आ जाएगी, राइट। अब हम देखेंगे सुन हमारे पास जो यू एन आ रहा है वो हमारे पास क्या आ रहा है, मैं अगर आपकी बात करूँ तो यू एन हमारे पास आ रहा है two square four square six square, अब टू हमारे पास आ रहा है टू एन माइनस टू का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय इसकी बात करें तो ये आएगा थ्री फोर फाइव सिक्स है ना, अब टू ये आएगा two n minus one into two n आएगा, राइट। अगर हम बात करें यू एन प्लस वन के बारे में तो यार ये टर्म क्या आएगी, थोड़ा मैं कलर चेंज कर लेता हूँ। तो सुन इसमें एन की जगह एन प्लस वन रख देना, राइट। तो ये आएगा two square four square six square, और इसको हम देखेंगे तो ये आएगा टू एन माइनस टू का होल स्क्वायर, और नेक्स्ट एन की जगह हम एन प्लस वन रखेंगे तो सुन ये आएगा हमारे पास टू एन का स्क्वायर आएगा। इसी टाइप से जब इसके बारे में बात करेंगे तो थ्री फोर फाइव सिक्स चलता जाएगा। सुन एन की जगह एन प्लस वन रखेंगे तो ये आएगा two n plus one, and यहाँ पे एन की जगह एन रखेंगे, एन प्लस वन तो टू एन प्लस टू हो जाएगा, राइट। अब ये यू एन अपन यू, ऐसे हम क्या करते हैं यहाँ पे डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट लगाते हैं ना, और डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट हमारे पास क्या होता है सुन limit n tends to infinitive, ये आएगा हमारे पास u n plus one upon u n की वैल्यू। और जब आप देखेंगे तो सुन यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है, कौन कौन सी टर्म कैंसिल हो रही है, तो सुन एक टर्म ये हमारे पास यहाँ पे क्या हो रही है, कैंसिल हो रही है। इधर भी आप देखेंगे तो सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी जो टर्म आएगी, क्योंकि इससे पहले वाली जो टर्म आएगी वो two n minus one two n आएगी, तो यार ये सब हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, कैंसिल होगी, तो हमारे पास ये टर्म बच जाएगी। तो सुन यहाँ पे इसकी जो वैल्यू निकालूंगा मैं, है ना, तो यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, limit n tends to infinitive, and ये आएगा हमारे पास टू एन का whole square upon two n plus one into two n plus two हो जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं सुन इसका लिमिट निकालेंगे तो आप देखोगे टू एन स्क्वायर बाहर कॉमन आएगा तो फोर एन स्क्वायर हो रहा है वैसे भी, और टू एन टू एन यहाँ भी कॉमन निकालेंगे तो सुन फोर एन स्क्वायर कैंसिल होगा, तो यार यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, मतलब यहाँ पे डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। अब हम यहाँ पे raabe's test लगाते हैं। raabe's test हमारे पास यहाँ पे क्या बोलता है सुन, raabe's test हमारे पास ये बोलता है कि limit n tends to infinitive एन इंटू ये आएगा u n upon u n plus one minus one, right. इसकी वैल्यू हम देखते हैं कि यार इसकी वैल्यू एक से बड़ी आ रही है या एक से छोटी आ रही है, राइट। तो वही हम यहाँ पे देखेंगे। तो सुनिए आएगा limit n tends to infinitive, बेटा ये हमारे पास एन आएगा और u n upon u n plus one upon u n ये आ रहा है, पर यहाँ पे हमारे पास उल्टा है तो इसकी वैल्यू उल्टी लिख देंगे ना। तो उल्टी लिखेंगे तो बेटा ये हमारे पास क्या आएगा टू एन प्लस वन, है ना, and into two n plus two आ जाएगा, डिवाइडेड बाय नीचे हमारे पास आ रहा है ये टू एन का होल स्क्वायर माइनस वन आएगा, राइट। अब इस दुनिया पे क्या करो, इसको आप <clears throat> मल्टीप्लाई करके सिंप्लीफाई कर दो, एलसीएम ले लो सबसे पहले, तो एन टेंड्स टू इन्फिनिटी यार ये एन आ जाएगा। जब इसका एलसीएम लेंगे तो बेटा यार ये हमारे पास टू एन स्क्वायर आ जाएगा, और जब इसको खोलेंगे तो ये आएगा हमारे पास फोर एन स्क्वायर एंड सुनिए फोर एन और टू एन सिक्स एन आएगा प्लस का टू, एंड जब इसका एलसीएम लेंगे तो सुनिए माइनस का फोर एन स्क्वायर होगा, राइट। बेटा ये टू एन स्क्वायर एलसीएम लेंगे तो ये आएगा। अब फोर एन स्क्वायर से देखो हाईएस्ट डिग्री टर्म कैंसिल होगी, बहुत बढ़िया बात है ना। अब सुनिए यहाँ पे क्या करेंगे, limit n tends to infinity है तो ये आएगा एन और हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी six n plus two upon two n का होल स्क्वायर आएगा। बेटा एन कॉमन निकाल दो यहाँ से, तो limit n tends to infinity, बेटा एन कॉमन निकालेंगे तो ये आएगा हमारे पास n square six plus two by n, और बेटा यहाँ से इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये फोर एन स्क्वायर आएगा, एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल, और जैसे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी रखेंगे तो यार ये हमारे पास क्या जाएगा जीरो हो जाएगा। तो हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी सुन सिक्स बाय फोर आएगी, that is three by two, मतलब एक से बड़ा है, मतलब ये सीरीज हमारे पास क्या जाएगी कन्वर्जेंट आएगी। तो इस तरह से इसको बहुत इजीली यहाँ पे हम सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सुन हमारे पास दे रखा है test the convergence of the following series, same to same हमारे पास क्वेश्चन है। तो सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी जो एनथ टर्म आएगी वो क्या आएगी थ्री सिक्स नाइन, इस तरह से हमारे पास ये चलता जाएगा, राइट। सुनिए हमारे पास आ रहा थ्री सिक्स नाइन, तो हमारे पास यहाँ पे जो टर्म आएगी वो हमारे पास क्या आएगी थ्री एन माइनस थ्री आएगी, राइट। क्योंकि जैसे आप एन की जगह टू रखेंगे तो यार ये हमारे पास थ्री आएगा, डिवाइडेड बाय यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, सुनिए भी समझने की जरूरत है, ये आएगा हमारे पास सेवन टेन, इस तरह से हमारे पास टर्म आती जा रही है। अगर आप इसकी एपीजीपी निकालो है ना, तो सॉरी अगर आप बात करें ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है जहां पर ए हमारे पास सेवन है एंड डी हमारे पास थ्री आ रहा, तो हम जानते हैं इसके एनथ टर्म क्या आती है n minus one into d, तो हम जानते हैं यार ये आएगा सेवन और एन यहाँ पर रहने दीजिए n minus one into three, तो सुन यहाँ पे जब सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा थ्री एन एंड सुन यहाँ पे क्या आएगा प्लस का फोर आएगा। पर हमें एन की जगह यहाँ पे क्या टू, मतलब एन की जगह टू रखने पर सेवन आना चाहिए, राइट। तो इसका मतलब ये थ्री एन प्लस फोर है, तो यहाँ पे आ, देखेंगे आप तो एन की जगह यहाँ पे वन रखने पर तो एक्जैक्टली हमारे पास एन माइनस वन टाइम लेनी पड़ेगी, तो ये आएगा हमारे पास थ्री एन प्लस वन हो जाएगा एग्जैक्टली, है ना। तभी एन की जगह टू रखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा सुन यहाँ पे सेवन आ जाएगा, राइट, है ना। यहाँ पे जैसे एन की जगह नेक्स्ट अगली टर्म रखेंगे तो टू रखेंगे तो ये हमारे पास सॉरी थ्री रखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा एन इज इक्वल टू थ्री रखने पर हमारे पास क्या आ रहा है टेन आ रहा है, मतलब ये हमारे पास कहाँ तक जाएगा सुन थ्री एन प्लस वन तक जाएगा। और सुन हमारे पास यहाँ पे जो एक्स की पावर होगी वो हमारे पास क्या होगी सुन एन माइनस, क्योंकि जैसे हमारे पास सेकंड टर्म है तो एक्स पावर वन आ रही है ना, यहाँ पे थर्ड टर्म है तो एक्स पावर टू आ रही है, तो एन माइनस वन होगा, राइट। ये हमें ध्यान देने की जरूरत है। अब सुन वापस हम यहाँ पे क्या करेंगे u n plus one and u n term देखेंगे हमारे पास यहाँ पे exactly u n plus one और यू एन टर्म हमारे पास क्या आ रही है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यू एन टर्म देखता हूँ, तो ये हमारे पास आएगा थ्री सिक्स नाइन इस तरह से आएगा, और ये आएगा थ्री एन माइनस थ्री अपॉन ये आएगा सेवन टेन, है ना, इस तरह से जा रहा है, और ये आ रहा है three n plus one and x power n minus one. अब इसमें यहाँ पे क्या करता हूँ, इससे ऊपर मैं लिखता हूँ यहाँ पे <clears throat> u n plus one term, है ना, यू एन प्लस वन इससे एक बड़ी टर्म, तो इससे एक बड़ी टर्म हमारे पास क्या आएगी तीन छः नौ, है ना, और सुनिए आएगा थ्री एन माइनस थ्री तो आएगा आएगा, और जहाँ पे हम एन की जगह एन प्लस वन रखेंगे तो बेटा ये हमारे पास थ्री एन टर्म आएगी, डिवाइडेड बाय ये आएगा सेवन टेन चलता जाएगा थ्री एन प्लस वन, इसकी जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो हमारे पास आएगी थ्री एन प्लस फोर और ये एक्स पावर एन आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं, हम यहाँ पे डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट लगाते हैं, और डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट हमारे पास क्या होता है, सुन limit n tends to infinity u n plus one upon u n देखेंगे तो सुनिए आएगा limit n tends to infinity, है ना, यहाँ पे इसकी वैल्यू निकालेंगे तो हम जानते हैं कि यार अगर इन दोनों को डिवाइड करेंगे तो यार ये टर्म से ये टर्म हमारे पास कैंसिल हो रही है, ये टर्म से ये टर्म हमारे पास कैंसिल, देखो x भी हमारे पास यहाँ पे कैंसिल हो रहा है, आप देखेंगे तो ये टर्म से x भी कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर एक x बच जाएगा, है ना, और ऊपर अगर एक x बचेगा तो हमारे पास यहाँ बच क्या रहा है, सुनिए three n upon three n plus four, और बेटा यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, x आ जाएगी। अब limit n tends to infinite रखेंगे तो बेटा जैसे ही एन यहाँ पे कॉमन निकालेंगे तो ये three by three and four by n आएगा, तो इसमें यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, x आ जाएगी, राइट। अब हम जानते हैं डी लैम्बर्ट रेशियो टेस्ट से कि जब x की वैल्यू एक से छोटी है तब हमारे पास क्या होगा, सुनिए कन्वर्जेंट होगा, राइट है ना। एंड अगर x की वैल्यू एक से बड़ी है तो यार ये हमारे पास क्या होगा, सुन डाइवर्जेंट होगा, ये हम जानते हैं ना। पर जब x is equal to one होता है ना, जैसे ही x is equal to one होता है तो यहाँ पे ये टेस्ट जो होता है ये क्या हो जाता है हमारे पास, फेल हो जाता है। और जब टेस्ट फेल होगा तब हम यहाँ पे कौन सा टेस्ट लगाएंगे, सुन raabe's test लगाएंगे। और raabe's test हमारे पास क्या होता है, सुन limit n tends to infinity क्या आता है, सुन एन, ये आएगा हमारे पास u n upon u n plus one minus one, इसकी वैल्यू निकालेंगे, है ना। तो सुनिए आएगा limit n tends to infinity और यहाँ पे हमारे पास यू एन, ये एन बाहर है, ये सुन u n upon u n plus one, तो मैं सिर्फ हमें एन की वैल्यू लिखनी क्योंकि एक्स तो हम वन रख चुके हैं, है ना, तो इसको जस्ट उल्टा लिखेंगे क्योंकि ऊपर यू एन और नीचे यू एन प्लस वन है, यहाँ पे उल्टा रखना पड़ेगा ना क्योंकि यहाँ पे u n plus one upon u n है, राइट। तो जब इसको उल्टा रखेंगे तो ये आएगा हमारे पास three n plus four upon नीचे आ रहा हमारे पास थ्री एन माइनस वन। इसमें यहाँ पे देखो हाईएस्ट डिग्री टर्म हमारे पास क्या होनी चाहिए, कैंसिल होनी चाहिए, बता चुका हूँ मैं आपको। तो limit n tends to infinity ये आएगा एन, बेटा इसका एलसीएम ले लो तो three n plus four minus three n upon three n आ जाएगा। बेटा ये थ्री एन से थ्री एन हमारे पास क्या आ गया, कैंसिल आ गया। और आप देखोगे इसमें एन से एन भी कैंसिल हो रहा है आप यहाँ पे, तो limit n tends to infinity बेटा यहाँ पे हमारे पास आएगा four n upon three n that is four by three, और ये हमारे पास एक्स से बड़ा आ रहा, मतलब x is equal to one पे भी ये क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा। मतलब आपसे पूछा जाए कि कन्वर्जेंट कब होगा, है ना, आपसे पूछा जाए कि कन्वर्जेंट कब होगा, जब x की वैल्यू एक और एक से क्या है, मतलब एक और एक से छोटी है ना, बराबर पे भी आ रहा, लेस देन पे भी आ रहा है। एंड डाइवर्जेंट कब होगा, है ना, डाइवर्जेंट कब होगा, जब हमारे पास x क्या आ जाए, कभी कभी हमारे पास इंटरवल भी पूछ लिया जाए तो इस इंटरवल फॉर्म में क्या लिखेंगे, माइनस वन से वन और यहाँ पे क्लोज इंटरवल आ जाएगा। और डाइवर्जेंट कब होगा, जब वन से इन्फिनिटी, राइट। तो ये हम इस तरह से इंटरवल फॉर्म में भी इसको समझ सकते हैं। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। सुन एक और क्वेश्चन समझने की कोशिश करते हैं और <clears throat> देखो कैसे इसको करेंगे। यहाँ पे हमारे पास ये आ रहा है, सुन वन आ रहा है, फोर आ रहा है, सेवन आ रहा है, टेन आ रहा है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी, इसकी एनथ टर्म लिखेंगे। तो हम देख रहे हैं यार ये हमारे पास ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन आ रहा है ना, जहां पर इसका ए जो है वो हमारे पास वन है और डी जो है वो हमारे पास क्या है, थ्री है। तो हम जानते हैं a plus n minus one into d, तो ये आएगा one plus n minus one into three, तो ये आएगा हमारे पास थ्री एन माइनस टू आएगा। अब एन की जगह हम यहाँ पे क्या रखें सुन, वन रख के देखते हैं, तो वन रखेंगे तो यार हमारे पास वन आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है ना, और टू रखेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन, ये आ रहा है, बिल्कुल टर्म हमारे पास ये आ रही है। तो सुन हमारे पास इसकी जो एन टर्म आएगी वो आएगी थ्री एन माइनस टू आ जाएगी, राइट, डिवाइडेड बाय, अगर इसकी बात करें थ्री थ्री एक्स है ना, तो अल्टीमेटली थ्री की मल्टीपल टर्म्स आ रही है ना, तो इसको लेकर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। थ्री आएगा, सिक्स आएगा, नाइन आएगा ना, ये हमारे पास टर्म आएगी, है ना। तो यार ये क्या आएगा सुन, यहाँ पे थ्री एन आ जाएगा ना, तो एन की जगह जैसे वन रखेंगे थ्री आएगा, ऊपर एन की जगह रखें तो वन, बिल्कुल परफेक्ट चल रहा है ना। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको लिख सकते हैं। अब इसमें यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी यू एन टर्म लिखेंगे and U n plus one term लिखेंगे, फिर चेक करेंगे। तो सुन यू एन टर्म में थोड़ी नीचे लिखता हूँ, तो यार ये आएगा वन फोर है ना, सेवन, इस तरह से हमारे पास चलता जाएगा, और ये आएगा three n minus two upon, इसमें ये आएगा थ्री सिक्स नाइन है ना, और ये अप टू थ्री एन जाएगा। इसमें ऊपर हमारे पास कौन सी टर्म लिखेंगे हम, u n plus one term लिखेंगे ना, तो u n plus one term हमारे पास कौन सी आती है, वन फोर सेवन, इस तरह से हमारे पास आएगा। सुन एन की जगह हम एन प्लस वन रखेंगे तो ये आएगा, ये आएगा हमारे पास थ्री एन माइनस टू तो आएगा आएगा, और ये आएगा थ्री एन प्लस वन आ जाएगा ना। डिवाइडेड बाय जब इसकी बात करेंगे तो थ्री सिक्स नाइन है ना, चलता जाएगा, ये आएगा थ्री एन, इसकी जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो हमारे पास क्या आएगी सुन, थ्री एन प्लस थ्री आएगी। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं सुन, डीलिमिट रेशियो टेस्ट लगाते हैं, और डीलिमिट रेशियो टेस्ट हमारे पास क्या होगा सुन, limit n tends to infinity u n plus one upon u n लगाएंगे। तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे कौन कौन से टर्म हमारे पास कैंसिल हो जाएगी। तो सुन आप देख रहे हो यार ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो रही है, सुन ये टर्म से ये टर्म कैंसिल हो रही है, तो हमारे पास जो टर्म बचेगी वो कौन सी बचेगी, तो यार ये बचेगी limit n tends to infinity, हमारे पास बच जाएगा three n plus one upon three n plus three आ जाएगा, राइट। और जब इसकी लिमिट चेक करेंगे तो यार ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे सुन, raabe's test लगाएंगे यहाँ पे, और raabe's test हमारे पास क्या होता है सुन, ये हमारे पास होता है limit n tends to infinity, ये आएगा n into u n upon u n plus one minus one, right, ये हमारे पास इसकी वैल्यू आती है। तो limit n tends to infinity सुनिए एन आएगा u n upon u n, तो सुनिए इसका जस्ट उल्टा यहाँ लिखना पड़ेगा, तो ऊपर आ जाएगा हमारे पास three n plus three upon नीचे आ जाएगा हमारे पास three n plus one minus one आ जाएगा। नाउ इसका एलसीएम लिखो, देखो हाईएस्ट डिग्री टर्म यहाँ पे कैंसिल हो रही है, है ना, ये होना चाहिए नहीं तो प्रॉब्लम हो सकती है, है ना। प्लस एंड ये आएगा minus three n minus one upon नीचे आएगा थ्री एन प्लस वन, बेटा थ्री एन से थ्री एन हमारे पास कैंसिल हो गया। सो सुनिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो एन टेंड्स टू इन्फिनिटी ये आएगा एन, और ये थ्री में से गया तो टू बच जाएगा, और यहाँ से आप एन कॉमन निकाल दीजिए तो सुनिए आएगा three plus one by n, n से एन कैंसिल होकर एन टेंड्स टू इन्फिनिट जैसे ही रखेंगे तो यार ये हमारे पास जीरो हो जाएगा, और यहाँ से हमारे पास इसकी जो वैल्यू आएगी वो हमारे पास क्या आएगी टू बाई थ्री, मतलब एक से छोटा आ रहा है, और एक से छोटा आएगा मतलब ये डाइवर्जेंट हो जाएगा। इसमें एक से बड़ी आएगी तो हमारे पास क्या होगा, कन्वर्जेंट का, मतलब ये जो सीरीज होगी ये हमारे पास क्या आ जाएगी, डाइवर्जेंट आ जाएगी। तो यार ये हमारे पास raabe's test का क्या होता है, Concept होता है। सुन यार, ये जो क्वेश्चन है ये कमेंट बॉक्स के लिए इसको सॉल्व करके आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। सुन, इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो बड़े एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगर इस टाइप के और भी वीडियोस आप Infinite Series के 2.0 सीरीज देखना चाह रहे हैं, पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। अगर आप CSIR NET, GATE और IIT-JAM exam की तैयारी कर रहे हैं, अपने शॉर्ट ट्रिक्स को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो यहाँ जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.